Assalamu alaikum अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, मैं आपका भाई Nasim Siddiqui जिस मौजू पे आपके बीच में लाइव आया हूँ, चाहता हूँ कि आप लोग पहले नीचे दिए गए बटन शेयर से शेयर को दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें मेरे भाई। और ज़रूरी है क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं जिस मौजू पे लाइव आया हूँ कि हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, और वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होती। जी हाँ, मैं आज मुंबई एक्टर Ajazz Khan के समर्थन में ये लाइव वीडियो बना रहा हूं, जिसे मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। ना कोई दंगे दंगे भड़काने वाली वीडियो थी, ना ही कोई मजहब को निशाना बनाया था। सिर्फ एक मजहब को टारगेट करके चल रहे हैं ये लोग। और Ajazz Khan को सिर्फ इसलिए गिरफ्तार किया गया कि शायद वो हक बोलना जानता है, शायद उसकी जुबान में सच्चाई है, और शायद इस सरकार को सच्चाई समझ में नहीं आ रही। Ajazz Khan को गिरफ्तार करना, मैं समझता हूं कि आज़ादी के बाद ये हमारी पैरों में गुलामी की जंजीरें हैं कि हम अपनी जुबान से अपनी आवाज़ भी नहीं बोल सकते। और Ajazz Khan ने क्या किया मेरे भाई, मैं चाहता हूं आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मैं बता रहा हूं Ajazz Khan की क्या गलती थी। सिर्फ एक टिकटॉक पे वीडियो बनाया, पुलिस का अपमान किया। वो एक मूवी का वीडियो था। मूवी के अंदर एक्टर चाहे पुलिस को पीट दे, वो पुलिस का अपमान नहीं होता। मूवी के अंदर चाहे एक्टर पुलिस को मारे, वो पुलिस का अपमान नहीं होता। लेकिन Ajazz Khan एक वीडियो बना देता है टिकटॉक पर तो एक पुलिस का अपमान हो जाता है। यह सिर्फ एक साजिश के तहत Ajazz Khan को फंसाया जा रहा है। Ajazz Khan ने अपने पिछले वीडियो में भी कहा था कि उसके साथ साजिश रची जा रही है, क्योंकि इसकी जुबान में सच्चाई है, वो हक बोलना जानता है। और सुनो, अगर आज आप लोग उसके लिए आवाज़ नहीं उठाओगे मुसलमानों, चाहे वो जिस जिस के लिए उसने आवाज़ उठाई है, मैं सबसे बोलना चाहता हूं कि आवाज़ उठाओ उसके लिए। वो हक परस्त इंसान है और उसकी सच्चाई उसे आज सलाखों के पीछे भेज दे रही है। और ये आप लोगों के अंदर है कि आप लोग उसके लिए किस तरीके से आवाज़ उठाते हो। Ajazz Khan ने अभी टिकटॉक के वीडियो के ऊपर जो वो मासूम बच्चों पर जो ज़ीरो सेवन के नाम से फेमस थे, उनके खिलाफ एफ आर आई हुई, एफ आई आर हुई, तो Ajazz Khan ने उनका समर्थन किया। पायल रस्तोगी ने मुसलमानों के खिलाफ विवादित पोस्ट लिखा तो Ajazz Khan ने उसका भी जवाब दिया। आज Ajazz Khan साइबर सेल से बोलना चाहता हूं मैं स्पेशली, क्या सिर्फ हमारी जुबान में ताला लगाओगे? क्या सिर्फ हमारी जुबान आवाज, हमारी जुबान से हमारी जुबान से आवाज नहीं निकल सकती? अगर साइबर सेल को अगर गिरफ्तार करना है तो जाकर साइबर सेल वालों से मैं चेतावनी दे रहा हूं कि आप लोग जाकर करो दीपक शर्मा को गिरफ्तार।
अमित जानी को गिरफ्तार, कमलेश तिवारी को गिरफ्तार, राजा सिंह को गिरफ्तार, उपदेश राणा को गिरफ्तार। उन्हें गिरफ्तार क्यों नहीं करते? क्योंकि उनके गले में भगवा रंग का गमछा लटका के वो वीडियो डालते हैं। वो मुसलमानों को अपशब्द बोलते रहे, वो मुसलमानों के खिलाफ वीडियो बनाते रहे, लेकिन साइबर सेल को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब हम हक की बात बोलते हैं, ना ही हम दंगे भड़काने की बात बोलते हैं, ना ही हम मजहब को लड़ाने की बात बोलते हैं, और उसके बावजूद भी हमारे ऊपर ही एक्शन लिया जाता है। मेरे भाई, मैं आज आपको बता रहा हूं, आज Ajazz Khan है, कल Nasim Siddiqui भी होगा। अगर हक बोलना गलत है, हम बोलते रहेंगे, हम सलाखों के पीछे चले जाएंगे, लेकिन याद रखना कोई तुम्हारी आवाज उठाने वाला नहीं होगा। आज वक्त है, जरूरत है, एक होकर आवाज उठाओ। Ajazz Khan ने कोई बहुत बड़ी गलती नहीं करी मेरे भाई। आपने देखा न्यूज ने किस तरीके से वो वीडियो भी दिखाया, जो एक मूवी का वीडियो है, एक मूवी का वीडियो पे, और उसमें ना जाने कितने मिलियन लोगों ने वीडियो बनाया है। तो साइबर सेल वालों से कहना चाहता हूं, जाके उन सबको गिरफ्तार करिए, उन सबको सलाखों के पीछे डालिए। सिर्फ एक मजहब को निशाना मत बनाइए। हम भगवा झंडा लेकर नहीं चलते तो इसका मतलब ये नहीं कि हम हिंदुस्तानी नहीं हैं। हम तिरंगे का सम्मान करते हैं, हम भगवा झंडे का सम्मान नहीं कर सकते। हम भगवा झंडा अपने गले में लपेट कर वीडियो नहीं बना सकते। हमारी जुबान में अल्लाह ने आवाज दी है और हम उसको बोलेंगे। गलत है तो गलत बोलेंगे, सही है तो सही बोलेंगे। लेकिन उसके बाद भी अगर आप लोग हमारे साथ नाजायज करोगे तो फिर खामोश नहीं रहा जाएगा मेरे भाई। अगर मैं भी गलत हूं तो आप लोग मेरे खिलाफ भी एक्शन लीजिए, लेकिन हम मजहब को लड़ाने की बात नहीं करते, हम अपने हक की बात करते हैं। आपने देखा Ajazz Khan ने किस तरीके से एबीपी न्यूज पे भी रूबिका लियाकत जो भगवा चोला पहनकर बैठी है, न्यूज एंकर बनी बैठी है, उसका भी जवाब दिया, मुंह तोड़ जवाब दिया। मैं Ajazz Khan का कोई सपोर्टर नहीं हूं, मैं कोई उसका फॉलोवर नहीं हूं, लेकिन हां, जो हक बोलेगा मैं उसके साथ हूं। हक बोलने वाला सच्चा इंसान होता है और मैं Ajazz Khan को सच्चा इंसान समझता हूं, क्योंकि उसके अंदर ताकत है, उसके अंदर जज्बा है, उसके अंदर अल्लाह ने सलाहियत दी है, वो तुम्हारी आवाज उठाता है और उसी को उसी की सजा उसे मिल रही है। मेरे भाई, एक होकर, और सुनो, मैं उन लोगों से बोलना चाहता हूं जो सिर्फ एक मजहब को निशाना बना रहे हैं। हमारा मजहब कोई पांच सौ हजार का नोट नहीं है जिसे तुम इधर उधर बदलते रह जाओगे। हम अपने ईमान पर चलने वाले लोग हैं, हम अपने लोगों के लिए आवाज उठाएंगे। अगर हमारे लोगों के साथ मॉब लिंचिंग होएगी, चाहे दाढ़ी के नाम पर मारोगे, चाहे टोपी के नाम पर मारोगे, जब जब तुम हम पर जुल्मो सितम करोगी हमारी जुबान खुलेगी और हम हक बोलेंगे। तुम्हें अगर बुरी लगती है तो बुरी लगती रहे। मैं आपको बता रहा हूं मेरे भाई कि आप लोग एक होकर Ajazz Khan का सपोर्ट करिए। Ajazz Khan के साथ आज नाइंसाफी हो रही है, उसको फंसाया जा रहा है। कोई ऐसी विवादित बयान नहीं थे, कोई दंगा भड़काने वाली बातें नहीं थी, कोई मजहब को लड़ाने वाली बातें नहीं थी, कोई पुलिस का अपमान नहीं था। अगर पुलिस का अपमान था तो आप ऐसी मूवियों को बैन करो जिसके अंदर पुलिस का अपमान किया जाता है, पुलिस को पीटा जाता है।
आप टिकटॉक को बैन कर दो। अगर आपको लगता है कि टिकटॉक गलत ऐप्स है, इतने लोगों को, इतने लोग यूजर्स हैं उसके, आप उसको क्यों बैन नहीं करते? आप सिर्फ एक इंसान को टारगेट ना करें, उस इंसान को ना फंसाए। और सुनो, हिंदुस्तान की आवाम से मैं कह रहा हूं, मेरे अपने भाइयों से कह रहा हूं, Ajazjhan के चाहने वालों से कह रहा हूं, Nasim Siddiqui के चाहने वालों से कह रहा हूं, मेरे भाई उसके लिए आवाज उठाओ, कमेंट में डालो और कमेंट में भी बोलो कि हम Ajazjhan के साथ हैं, हम Ajazjhan का साथ देंगे सड़कों से लेकर रोडों तक। और तमाम लोग मेरे भाई इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और लोगों तक पहुंचाओ कि हमारी जुबान पर तुम्हारा ताला नहीं है कि तुम हमारी जुबान पर ताला लगा दोगे। अगर हमारे, हमें हक बोलने की आदत है तो हम बोलते रहेंगे, चाहे वो Ajazjhan हो, चाहे वो Nasim Siddiqui हो, चाहे वो कोई भी हो, जो हक बोलना जानता है वो हमेशा हक बोलेगा। तुम्हारे नाइंसाफी से हम नहीं डरने वाले, हम सिर्फ अल्लाह से डरने वाले हैं। याद रखना, कितने साजिशें कर लो, कितने चालें चल लो, जिस सरकार को लेकर तुम लोग इतना उछल रहे हो, ना फिरौन की हुकूमत रही, ना मेरे भाई नमरूद की हुकूमत रही, ना जाने कितने आए और कितने चले गए, लेकिन एक इस्लाम सच्चा, इस्लाम एक सच्चा धर्म है। अरे इस्लाम को मानने वाले सच्चाई के साथ हैं, तो हम इस्लाम का बाल बाका नहीं कर सकते, हमारे ईमान का बाल बाका नहीं कर सकते। इस्लाम को मिटाने वाले मिट गए। और याद रखना, इस पाँच साल की हुकूमत पर इतना गुरूर ना करो, आने वाली हुकूमतें बदलती रहेंगी, हुकूमतें आती हैं जाती रहेंगी, लेकिन इस्लाम ता कयामत तक रहेगा। इसलिए एक मजहब को निशाना मत बनाओ। आप लोग मेरे भाई, मैं आप लोगों से अपील कर रहा हूं कि आप देख लीजिए मुल्क के अंदर किस तरीके का नफरतों भरा माहौल है। आप लोग इत्तिहाद लाए मेरे भाई, मुत्तहिद होए। अगर गलत हो रहा है तो उसके खिलाफ आवाज उठाए, डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। डरने और जहां डर है वहां इस्लाम नहीं है मेरे भाई, और जहां इस्लाम है वहां डर नहीं है। इसलिए डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। एक होकर, मुत्तहिद होकर, मुतमईन होकर आवाज उठाइए, हक के लिए लड़िए, और जो नाइंसाफी Ajazjhan के साथ हो रही है उसके लिए आवाज उठाइए, सड़कों से लेकर ऐवानों तक। मेरे भाई, मैं अपने हुक्मरानों से भी कहना चाहता हूं कि आप लोग भी देखिए कि जो मजलूमों के साथ, मासूमों के साथ नाइंसाफी हो रही है, आप भी उसके खिलाफ आवाज उठाइए। Ajazjhan हक बोलता है और इंशाअल्लाह बोलता रहेगा, Nasim Siddiqui हक बोलता है और इंशाअल्लाह बोलता रहेगा। हम हमेशा जुल्म के खिलाफ लड़ते हैं और लड़ते रहेंगे, लेकिन फर्ज आपका बनता है मेरे भाई कि आप लोग हमारे समर्थन में उतरिए। अगर हमारे साथ कुछ नाजायज हो रहा है तो आप उसके खिलाफ आवाज उठाए, हम आपकी आवाज उठाएंगे, आप हमारी आवाज उठाएं। इसलिए Ajazjhan के चाहने वालों से बोल रहा हूं कि तमाम लोग, और मेरे चाहने वालों से ही बोल रहा हूं, आप तमाम लोग Ajazjhan के लिए सपोर्ट करिए, कमेंट में डालिए सब कुछ। मैं आपके कमेंट को पढ़ रहा हूं और तमाम लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।